2014 में क्या बोले मोदी साहब? मित्रों, भाइयों, बहनों, आप सभी लोग जन धन खाता खोलो, मैं धन धन 15 लाख डालता हूं। आया किसी को 15 लाख मिला? किसी को? सबको उल्लू बना दिए और दो बार सीट गद्दी गद्दी को उठा लिए उन्होंने। मैं आपसे एक ही सवाल पूछूं, क्या क्या सुना है मोदी साहब? हर साल दो करोड़ युवाओं को रोजगार बोले, एक को भी नहीं दिए। और फिर एक बार एक इंटरव्यू चल रहा था उनका, मोदी साहब का, मैं देखा, उसमें क्या हुआ, वो बेचारा रिपोर्टर पूछ लिया, अरे मोदी साहब आप बोले ना दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे बोल के, क्या हुआ साहब बोले। तो मोदी साहब क्या बोले मालूम आपको? अरे मैं आपका टीवी स्टूडियो आ रहा था अभी, मैं देखा बाहर एक बच्चा वहां पे पकौड़ी तेल रहा है, क्या वो आपको उसको रोजगार नहीं मानते? तो मोदी साहब का ऐसा है, बात करोड़ों में करते उन्होंने, काम पकौड़ों में करते। आज पकौड़ी तेलना भी रोजगार है कहते मोदी के हिसाब से। मैं इसीलिए बोल रहा हूं भाइयों बहनों, अगर मोदी की मुखालिफत करना है, मोदी को हराना है, बीजेपी को हराना है, तो वो काबिलियत केसीआर में है और किसी में नहीं। एक और बात भी मैं कहता हूं, आज बेचारा राहुल गांधी मजबूर है आदत से, कोलकाता जाता है राहुल गांधी, राहुल गांधी कोलकाता जाके बोलता है दीदी आप बीजेपी के बी टीम हो। वहां से निकलता है और जाता है दिल्ली, वहां जाके बोलता है केजरीवाल तुम बीजेपी के बी टीम हो। वहां से हैदराबाद आता, आके बोलता केसीआर आप बीजेपी के बी टीम हो। आदत से मजबूर है बेचारा, ज्यादा जानकारी नहीं है, इसलिए मैं बोल रहा हूं आप सभी को भाइयों, एक वादा करते हैं आपसे आज, जब तक सियासत में रहेंगे तब तक बिल्कुल सेक्युलर रहेंगे, इन DELHI WALON KE SAMNE कभी भी सर नहीं झुकाएंगे, गर्दन काट लेंगे पर सर नहीं झुकाएंगे किसी भी हालत में, कोई भी हालत में। दिल्ली वाले जो हमें डराने की, धमकाने की कोशिश कर रहे हैं, साजिश कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, जो भी कर ले उनको नाकाम करेंगे, जिंदगी भर सेक्युलर रहेंगे, बीजेपी को हराएंगे जरूर इंशाअल्लाह। अगर आपकी मदद हो गुलाबी झंडा दिल्ली में भी लहराएंगे, ये वादा आपसे करते हैं। మీ అందరినీ నేను ప్రార్థించేది, తెల్ల రేషన్ కార్డులు ఉన్నోళ్ళు ఉన్నారా ఈడ?